देवभूमि की खबरों के मेगा बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे उत्तरकाशी से आ रही इस खबर के साथ, जहां विधानसभा के चुनावी दौरे पर उत्तरकाशी पहुंचे बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने केंद्र और राज्य के विकास कार्यों को गिनवाया है। राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा कि लोगों को राजनीति को बारीकी से समझने की जरूरत है। विधानसभा का यह चुनाव Uttarakhand को अगले दौर में सही विकास के रास्ते पर ले जाने का होगा। यह काम केवल भाजपा ही कर सकती है। उन्होंने कहा कि Uttarakhand में अब तक जो कार्य हुआ वह भाजपा ने किया और आगे भी भाजपा ही करती रहेगी। रुद्रपुर विधानसभा के सुंदरपुर गांव में उस समय हंगामा खड़ा हो गया जब भाजपा प्रत्याशी शिव अरोरा के समर्थक और निर्दलीय उम्मीदवार राजकुमार ठुकराल के समर्थक आपस में ही भिड़ गए। मामला इतना तूल पकड़ गया कि जिले के पुलिस प्रशासन मौके पर पहुंचना पड़ा। इस बीच रुद्रपुर के भाजपा प्रत्याशी शिव अरोरा अपने समर्थकों के साथ सुंदरपुर पहुंचकर निर्दलीय उम्मीदवार राजकुमार ठुकराल के समर्थकों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर धरने पर बैठ गए। इस दौरान भाजपा प्रत्याशी शिव अरोरा ने कहा है कि Uttarakhand भाजपा सह प्रभारी सांसद लॉकेट चटर्जी का प्रोग्राम सुंदरपुर गांव में था। इस दौरान निर्दलीय उम्मीदवार राजकुमार ठुकराल के समर्थकों के द्वारा हमारी मेहमान लॉकेट चटर्जी के साथ सीटाकसी की गई है। साथ ही हमारे होनहार कार्यकर्ता सुब्रत के साथ मारपीट भी की गई है। इस दौरान भाजपा बंगाली महासभा के प्रदेश अध्यक्ष राजकुमार शाह ने कहा कि बंगाली समाज के लोगों के साथ बदतमीजी किसी भी सूरत हाल में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस दौरान लॉकेट चटर्जी ने कहा है कि जब राजकुमार ठुकराल विधायक थे तब बंगाली समाज का गुणगान गाते थे। आज जब टिकट नहीं मिला तो बंगाली समाज के लोगों को मारेंगे। इसका जवाब 14 फरवरी को जनता उन्हें दे देगी। इस दौरान सीओ रुद्रपुर ममता बोरा भी मौजूद रही। उन्होंने कहा कि तहरीर आने पर सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
ये मानसिकता दबंगई की है, ये मानसिकता आक्रमण की है, ये मानसिकता अहंकार की है। हमारी दीदी लॉकेट दीदी यहाँ पर चुनाव प्रचार के लिए आती हैं। वो चुनाव प्रचार के लिए <laughs> जब गाड़ियाँ निकल रही हैं तो वहाँ निर्दलीय प्रत्याशी राजकुमार ठुकराल जी वहाँ पास में उपस्थित थे। उनके कहने पर उनके गुंडे आते हैं, उनकी गाड़ी पर हमला करते हैं, गाड़ी पे हाथ मारते हैं, गाड़ी पे गाड़ी तोड़ने की कोशिश करते हैं।
यहाँ पे बंगाली समाज का एक कैंपेन चल रहा था, मैं आई थी, भाषण दिया, मैं जब निकल जा रही थी तो मेरा गाड़ी को देखकर भी, मुझे देखकर भी सीटी बजा रहा था, उल्टा पुल्टा कमेंट्स भी कर रहा था, लेकिन मैंने चला गया। मैंने सबको बोला शांतिपूर्ण से आप चले, शांति से आप चले जाइए। लेकिन मैं जब दूर में थोड़ा सा चली गई थी, मुझे पास, मेरे पास खबर आया कि मेरा, हमारा जो कार्यकर्ता है, जो मंडल अध्यक्ष है, उस उपाध्यक्ष है, उसके ऊपर उसको पिटाई की और उनको इतना मारा कि उस, वो उसका बीबी भी मेरे पास आया, वो रो रहे थे। हम लोग फिर से वापस आया, हम लोग पुलिस को बुलाया, हम लोग बोल दिया कि इसको विचार होना चाहिए, जो मारा है, जो बंगाली समाज के ऊपर जो हाथ उठाया है उसका विचार होना चाहिए कि बंगाली समाज जो जगह में बंगाल के बोलिए और Uttarakhand में बोलिए, बंगाली समाज एकदम ऊंचा होके अभी लड़ सकते हैं।
वहीं आम आदमी पार्टी ने काशीपुर प्रत्याशी दीपक बाली ने काशीपुर के भाजपा प्रत्याशी त्रिलोक सिंह चीमा और कांग्रेस प्रत्याशी एनसी बाबा पर बड़ा आरोप लगाते हुए कहा कि दोनों प्रत्याशी चुनाव प्रभावित करने की गरज से लोगों को शराब परोस रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमने चुनाव से पूर्व ही कहा था कि हम चुनाव में शराब और कबाब ना परोसेंगे और ना परोसने देंगे। हमने प्रशासन से अपील की है कि शहर के दो प्रतिष्ठित प्रत्याशी जमकर शराब बांटने में मशगूल हैं, लिहाजा इस पर रोक लगाई जाए। बाली ने यह भी कहा कि भाजपा और कांग्रेस विकास के मुद्दे के बजाय अपने पुराने हथकंडे से चुनाव को प्रभावित करना चाहती है, जिसे होने नहीं दिया जाएगा। वहीं उन्होंने यह भी कहा कि शहर में उनके फ्लैक्स और झंडों को फाड़ने उतारने की शर्मनाक हरकत की जा रही है। शहर की जनता इस सबको देख रही है और इसका जवाब वह चौदह फरवरी को इनके खिलाफ मतदान करके देगी।
प्रत्याशी जो हमारे पूर्व सांसद साहब के सुपुत्र हैं कुंवर साहब, और दूसरे जो प्रत्याशी चार बार के विधायक हरभजन सिंह चीमा जी के पुत्र हैं, वो दोनों अपने अपने जो पिताजी हैं उनके राजनीतिक पद जब उनको मिले हैं, संवैधानिक पद, उस समय के कार्यकाल में जो उन्होंने विकास कार्य किए हैं उनके ओर लेकर जनता के बीच में जाएं, ना कि इस तरीके के हथकंडे अपनाकर चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश करें।
इस सत्ता में काबिज बीजेपी इस सत्ता में दोबारा काबिज होने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाए हुए है। भाजपा के स्टार प्रचारक लगातार विधानसभाओं में जाकर भाजपा प्रत्याशियों के पक्ष में मतदान करने की अपील कर रहे हैं। आज इसी क्रम में रुद्रपुर विधानसभा के भाजपा के पक्ष में केंद्रीय रक्षा मंत्री, रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट एवं प्रदेश सह प्रभारी व सांसद लॉकेट चटर्जी ने भाजपा प्रत्याशी के पक्ष में वोट मांगे। केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री एवं पर्यटन राज्य मंत्री अजय भट्ट और सांसद व चुनाव सह प्रभारी लॉकेट चटर्जी प्रस्तावित कार्यक्रम के तहत आज रुद्रपुर विधानसभा क्षेत्र में आयोजित चुनावी कार्यक्रमों में शिरकत की उन्होंने तथा डोर टू डोर जाकर भाजपा व भाजपा प्रत्याशी शिव अरोड़ा के पक्ष में वोट मांगे। इस दौरान उन्होंने कहा है कि प्रदेश में दोबारा भाजपा की सरकार बन रही है और रुद्रपुर में भी भाजपा प्रत्याशी भारी बहुमत से जीतने जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि जनता का अपार समर्थन मिल रहा है। साथ ही उन्होंने कहा कि संपूर्ण प्रदेश में भाजपा की लहर है और कांग्रेस का फिर से सूपड़ा साफ होना तय है। प्रदेश की जनता को भाजपा से काफी उम्मीद है। भाजपा के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मार्गदर्शन में विकास कार्यों में नए कीर्तिमान स्थापित किए हैं।
लालकुआं विधानसभा से निर्दलीय प्रत्याशी कुंदन सिंह मेहता अपने चुनाव प्रचार अभियान को तेज करते हुए आज बिंदु खत्ता के कई इलाकों में उन्होंने ताबड़तोड़ जनसंपर्क अभियान चलाया, जहां उन्होंने अपने पक्ष में लोगों से ज्यादा से ज्यादा वोट करने की अपील की। इस दौरान कुंदन सिंह मेहता जगह-जगह पदयात्रा के साथ-साथ बैठक कर लोगों से समर्थन मांग रहे हैं। वहीं कुंदन सिंह मेहता पूर्व सैनिक भी है, पूर्व सैनिक भी हैं, उन्हें पूर्व सैनिक संगठनों का समर्थन भी हासिल है। उन्होंने कहा कि जिस तरह से सैनिक रहते हुए देश की सेवा की है, वैसे ही लालकुआं वासियों की सेवा करूंगा। उन्होंने कहा कि अगर जनता आशीर्वाद उन्हें मिलता है तो विकास कार्य होंगे। उन्होंने कहा कि जनता का अपार समर्थन मिल रहा है और वो जीत कर विधानसभा जाएंगे।
मैं जनता का आशीर्वाद मिला तो बिंदुखत्ता राजस्व गांव का प्राथमिक मुद्दा होगा और अन्य क्षेत्रों में जो भी कच्चे गांव बसे हुए हैं उन सबको मालिकाना हक दिलाने का मेरा प्राथमिकता होगा और खत्ते वासियों के लिए पूरा प्राथमिकता से काम होगा। जो भी सरकार की ओर से उनको योजनाएं मिलती हैं और उनका मालिकाना हक का है, बिजली, पानी, सड़क, वहाँ पर स्वास्थ्य व्यवस्था और शिक्षा की जो भी व्यवस्थाएं हैं खत्ते वासियों के लिए, ये मेरी प्राथमिकता में होगा। और तटबंधों का के लिए नदी किनारे जो भी कटाव हो रहा है यह मेरा प्राथमिकता में होगा। इसमें चेक डैम बनाना वगैरह और रोजगार नवयुवकों के लिए, जो रोजगार के लिए इन लोगों ने आंखें बंद कर रखी हैं, तो इसमें मैं जितने भी यहाँ पर जो भी यहाँ पर सिडकुल खुले हुए हैं उनमें सब नवयुवकों को पूरा जो सत्तर परसेंट का रोजगार का उसको पूरा रोजगार दिलाने का प्रयास करूंगा।
वहीं देवभूमि के विधानसभा चुनाव में लालकुआं सीट सबसे अधिक हॉट सीट बनी हुई है, जिसमें निर्दलीय प्रत्याशी पवन चौहान ने अपनी दमदार उपस्थिति से प्रचार को बहुत ही रोचक बना दिया है। एक तरफ जहां कांग्रेस और भाजपा ने चुनाव में एड़ी से चोटी तक अपना जोर लगा दिया है, वहीं भाजपा से बगावत कर निर्दलीय मैदान में उतरने वाले पवन चौहान ने भी अपना जनसंपर्क अभियान तेज कर दिया है। लालकुआं विधानसभा में देखा जाए तो भाजपा से बगावत कर पवन चौहान जोर शोर से चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं। उनका अच्छा खासा जनाधार भी बताया जा रहा है। इधर बसंत पंचमी के अवसर पर पीले रंग का अंग वस्त्र धारण कर चुनाव प्रचार को निकले निर्दलीय प्रत्याशी पवन चौहान ने कहा कि लालकुआं की प्रत्येक भौगोलिक स्थिति से मैं अच्छी तरह से वाकिफ हूं और विगत 20 वर्षों से लालकुआं की सेवा करने के बाद वर्तमान में लालकुआं विधानसभा की जनता से एक बार फिर विधायकी का आशीर्वाद मांग रहा हूं। उम्मीद करता हूं लालकुआं की जनता भारी मतों से मुझे विजयी बनाएगी, ऐसा कहना है पवन चौहान का। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि विगत 10 वर्षों से उन्हें नगर पंचायत के अनुभव के साथ साथ लालकुआं और बिंदुखत्ता क्षेत्र की हर छोटी बड़ी जन समस्याओं को दूर करने के लिए वह हमेशा सक्रिय रहे हैं। यदि जनता ने उन्हें एक बार आशीर्वाद के रूप में वोट देकर विधायक बनाया तो वह लालकुआं का नक्शा ही बदल देंगे।
तो लालकुआं से खबर आपको बता रहे हैं, जहां निर्दलीय चुनाव मैदान में उतरे पवन चौहान का चुनाव प्रचार अभियान तेज हो गया है। ऐसे में उनका कहना है कि बीते 20 सालों से वो लगातार क्षेत्र की जनता की सेवा कर रहे हैं और एक बार फिर वो विधायकी लड़ रहे हैं। तो ऐसे में वो चाहते हैं कि जनता उनको आशीर्वाद प्रेषित करे। साथ ही साथ उनका कहना है कि अगर जनता का आशीर्वाद बना रहा तो एक बार फिर विधायक बनकर आऊंगा और लालकुआं का नक्शा बदल दूंगा।
देखिए, मैं विधानसभा के बारे में 2004 में जब 2002 में पहला जब चुनाव हुआ था, तब से मैं लोगों के सामने रूबरू हूँ। जब माननीय गोविंद सिंह जी पहली बार चुनाव लड़े थे, प्रमुखता से मैं सबसे आगे था और इसलिए जब वो हारने के बाद दोबारा जीते तब भी मैं ही था संयोजक के रूप में। मैंने सारी समस्याओं को यहाँ से लेकर चोरगलिया तक देखा है, जूझा है। मैं बाढ़ में पानी के अंदर घुसा हूँ और ये जहाँ जिस क्षेत्र में आए हुए क्षेत्र वास्तव में बड़ा पिछड़ा क्षेत्र है, बहुत पीड़ित है ये लोग। इनको जिस तरह का लाभ सरकार दे रही है वो नहीं मिला है। ये बहुत ही मतलब एक कष्ट की बात है। मैं आज गोलापार गोजाजाली क्षेत्र बरेली रोड होते हुए मैं यहाँ आया हूँ और यहाँ तक आने के बाद में लोगों ने मन बना रखा है कि पवन चौहान को कप प्लेट के निशान पर मोहर लगाकर, बटन दबाकर और विधायक बनाना इन्होंने तय कर लिया है।
Uttarakhand की सियासी फिजाओं में अब एक बयान तैर रहा है जिसने राजनीतिक गलियारों में हलचल पैदा कर दी है। कांग्रेस प्रदेश उपाध्यक्ष अकील अहमद के मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनाने वाले वायरल बयान से सियासत गर्मा गई है। राजनेताओं के बयानबाजी के तीर के बीच धर्म के नाम पर तुष्टिकरण की राजनीति को लेकर क्या है जनता की राय, जानना चाहा हमारी सहयोगी निशी भाटिया ने। इस रिपोर्ट को देखिए।
नमस्कार, मैं निशी भाटिया और इस वक्त आप देख रहे हैं News World India. आज हम मौजूद हैं Uttarakhand की राजधानी में, जहां लगातार सियासत गरमा चुकी है। जी हां, आपको एक बयान बता दें जो अकील अहमद कांग्रेस पार्टी के एक नेता ने एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि अगर हमारी सरकार सत्ता में आती है तो हम मुस्लिम यूनिवर्सिटी का गठन करेंगे। तो इसके बाद हरीश रावत के बयानों का जो तीर है वो एक के बाद एक छूटने लगा और उसके बाद जो भाजपा है उन्होंने भी इस मुद्दे को लपक लिया। तो उसके बाद क्या है राजधानी का माहौल, क्या है लोगों की सोच, क्या इस बार जो तुष्टिकरण की राजनीति चल रही है उस पर क्या है जनता की राय, इसको जानने के लिए आज हम यहाँ मौजूद हैं। हम लोगों से जानेंगे उनकी राय और ये भी जानने की कोशिश करेंगे क्या इस बार वोट जो है वो धर्म के आधार पर बटेंगे या फिर चेहरे के आधार पर। तो मैं आपसे जानना चाहूँगी सर कि लगातार जो तुष्टिकरण की जो राजनीति का खेल चल रहा है उसके बाद जो अकील अहमद का एक बयान वायरल हो रहा है जिसमें उन्होंने कहा कि हमारी कांग्रेस पार्टी अगर सत्ता में आती है तो हम कहीं ना कहीं मुस्लिम यूनिवर्सिटी का गठन करेंगे, तो इस पर आपकी क्या राय?
देखिए, हर आदमी को लोकतंत्र में अपनी बात रखने का अधिकार है। अगर उन्होंने इस तरह की कोई बात कही है तो खाली उसमें ये नहीं है कि मुस्लिम ही लोग पढ़ेंगे। अगर मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनती है तो उसमें सब धर्म के लोग पढ़ेंगे। आप हिंदुस्तान में जितनी भी मुस्लिम यूनिवर्सिटियाँ हैं उनको जाके देखिए, आप उनमें रिकॉर्ड देखिए कि उसमें हर धर्म हर जाति का व्यक्ति पढ़ा है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से देहरादून के जो वर्तमान इस टाइम इस समय कप्तान है वो भी वहीं से ग्रेजुएट हैं, वहीं से उन्होंने शिक्षा दीक्षा ली है। तो ये भाजपा के पास कोई नीति तो नहीं है और ना ही कोई ऐसा पैतरा बचा है। अब सिर्फ वो ये धर्म की राजनीति करते हैं और इस बार देवभूमि की जनता ने तो मन बना लिया है कि सत्ता परिवर्तन करने जा रही है और जो ये धर्म की राजनीति बार बार करते हैं इसको जनता सिरे से नकार रही है।
तो कहीं ना कहीं ये जो मुस्लिम यूनिवर्सिटी की एक वायरल वीडियो हुई, एक वायरल बयान चल रहा है, तो क्या ये एक चुनावी मुद्दा बन सकता है?
नहीं नहीं, देखिए आज देवभूमि की जनता ने पूरी तरीके से मन बना लिया है कि धर्म के नाम पर वोट मांगने वालों को सिर्फ और सिर्फ जो जुमलेबाजी करते हैं उनको इस बार जनता वोट नहीं करेगी। अगर अकील अहमद जी ने कोई इस तरह का बयान दिया है तो ये एक उनका अपना निजी बयान हो सकता है, पार्टी का इसमें कोई हित नहीं है, ना ही पार्टी का कोई इस तरह का बयान है।
तो मैं आपके पास अभी आती हूँ, पर मैं आपसे भी यही सवाल की राय जानना चाहूंगी कि क्या आपको लगता है मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक चुनावी मुद्दा बन सकता है?
भाजपा जो सरकार है उसने का तो काम ही यही है कि वोटों का पोलराइज करना ना, हिंदू मुस्लिम करना, दंगे कराना।
जी।
अभी देखो यूपी के अंदर क्या हुआ है, ओवैसी के ऊपर जो है गोली चलवा दी गई है, ठीक है ना। तो वो पोलराइजिंग का काम है। और मुस्लिम,
तो आपको लगता है वो कहीं ना कहीं भाजपा के तरफ,
हाँ तो उन्हीं के लोग हैं, भाजपा के ही लोग हैं वो, और किन के लोग हो सकते हैं?
तो आपको लगता है कि भाजपा ने चलवाई है उन पर?
भाजपा के ही लोग हैं वो ना, ये है।
अच्छा, तो आपका क्या मानना है कि ये मुद्दा बन सकता है चुनावी?
और कोई मुद्दा नहीं बनेगा, ठीक है ना। और जनता तो जो है अब सब जान चुकी है कि हाँ भाई इन्होंने पोलराइजिंग करना है बीजेपी ने, और वो नहीं होगा। भी जितने भी हमारे बच्चे जितने भी घूम रहे हैं तो उनको नौकरियों के लिए आवेदन करना है।
तो आपको लगता है कांग्रेस पार्टी वो दिला पाएगी?
बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
बिल्कुल। मैं आपके पास भी आती हूँ, पर मैं आपसे भी यही सवाल लेना चाहूंगी, फिर मैं आप लोगों से भी और जानूंगी कि ये क्या चुनावी मुद्दा बनेगा इस बार, क्योंकि कांग्रेस के मैनिफेस्टो में जो जो चीज़ें अभी प्रियंका गांधी वाड्रा आई थी, उन्होंने भी लगातार कई घोषणाएं की महिलाओं को लेके करी, लेकिन क्या इस बार इस बयान के बाद कुछ कांग्रेस के वोट कट सकते हैं?
देखो, जो अकील अहमद जी हैं और उन्होंने जो ये कहा है मुस्लिम यूनिवर्सिटी के लिए, तो उनकी बात सही है।
हम्म, जी।
सहसपुर विधानसभा अगर आप देखें, हमारी तो धर्मपुर विधानसभा है, वो सहसपुर विधानसभा है। अगर उन्होंने ये अपने निजी तौर पर कहा है और उन्होंने कहा है कि यूनिवर्सिटी बननी चाहिए, तो इसमें गलत क्या कहा उन्होंने?
हम्म,
क्या मुस्लिम का हक नहीं है पढ़ने का?
लेकिन उनका उनका कहने का मकसद ये नहीं था कि सिर्फ वहाँ पर मुस्लिम ही पढ़ेंगे। हर एक धर्म, किसी धर्म विशेष के लिए उन्होंने ये नहीं कहा कि उन्हीं के ही लोग पढ़ेंगे। आप अगर जामिया जामिया इस्लामिया देखें, दिल्ली में है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी देखिए, वहाँ पर सब हर तरह का व्यक्ति पढ़ रहा है, हर धर्म के, हर जाति के, हर एक व्यक्ति वहाँ पे पढ़ाई कर रहा है और देश का नाम रोशन कर रहे हैं। और वहीं से निकलने वाले जो स्टूडेंट है पूरे देश का भी नाम रोशन कर रहे हैं, दुनिया में भी नाम रोशन कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि अगर उन्होंने मुस्लिम यूनिवर्सिटी के लिए अगर बोल दिया तो इसमें भाजपा का तो काम ही है वोटों की राजनीति करना, हिंदू मुस्लिम करना, मंदिर मस्जिद करना, पाकिस्तान जिंदा निकालना, ये तो उनका काम है। देखो अब ये चलेगा नहीं, क्योंकि जनता समझ चुकी है, जनता को विकास चाहिए। युवा आज आज बेरोजगार है।
हम्म
अगर हम देखें तो सहसपुर विधानसभा में पिछले पाँच साल से बीजेपी की सरकार है और, और केंद्र में बीजेपी की सरकार है। पूरी सहसपुर विधानसभा इतनी बड़ी विधानसभा है, कोई इन्होंने सरकारी कॉलेज बनाया, कोई इन्होंने सरकारी अस्पताल बनाया उस विधानसभा में?
हम्म।
नहीं बनाया, क्योंकि इनका काम सिर्फ राजनीति का है, हिंदू मुस्लिम पाकिस्तान, बस इनका यही काम है।
तो आपको लगता है कि भाजपा जो है अपने सत्ता में जब थी तो उन्होंने कहीं ना कहीं आ, कह सकते हैं डिस्क्रिमिनेशन किया, भेदभाव, या फिर आपको लगा कुछ ऐसा?
साफ नज़र आ रहा है। अगर हम देखें सहसपुर विधानसभा जो है ये पूरी, अगर देखें तो क्यों नहीं बनाया उन्होंने? अगर सवाल किया जाए, कोई एक अस्पताल बनाया उन्होंने, कोई एक शैक्षिक संस्थान अगर वहाँ पे बनाया हो तो हमें दिखा दीजिए।
तो आपको लगता है कि भाजपा ने मुस्लिम्स के लिए कुछ काम किया या नहीं?
नहीं, बिल्कुल नहीं किया, बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं किया।
आज अगर हम देखें तो सड़क, सड़क और ये नाली, ये मुद्दा नहीं है, आज बेरोजगारी मुद्दा है, विकास का मुद्दा है।
जी।
अब सड़क नहीं चाहिए, मंदिर मस्जिद का तो इनका मुद्दा मुद्दा रहेगा ही बीजेपी वालों का। इनको तो तुष्टिकरण करना है वोटों के नाम पे, हिंदू मुस्लिम करना है,
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, तो आपको लगता है कि भाजपा सरकार हिंदू मुस्लिम करती है, बाकी कुछ नहीं है?
काम के नाम पे जीरो है बिल्कुल।
जी
आप खुद देखिए, आप अगर नज़र दौड़ाओगे धर्मपुर विधानसभा में या सहसपुर, हमारी लगती हुई विधानसभा है सहसपुर, जहाँ आपके वो अखिल जी हैं, वहाँ पे कौन सा इन्होंने स्कूल बना दिया होगा, कौन सा कॉलेज इन्होंने बनाया है, कौन सा इन्होंने अस्पताल बनाया है, आप बताइए।
जी, तो मैं अभी आपके पास भी आती हूँ, पर मैं आपसे जानना चाहूंगी, आपको लगता है क्या कि मुस्लिम्स के लिए भाजपा सरकार डिस्क्रिमिनेशन कर रही, भेदभाव चल रहा है? और
भेदभाव करती है भाजपा सरकार, बहुत ज़्यादा भेदभाव करती है और विकास के नाम पे जीरो है। सिर्फ विकास विकास चिल्लाते हैं, विकास के नाम पे कुछ भी नहीं है।
अच्छा।
आज रोडों की हालत देख लो हमारे जो है, अभी मैं सर्वे करके आया हूँ, दो दिन से मैं यही सर्वे कर रहा हूँ रोड का जो है, पूरा मार्च से लेकर घंटाघर तक जो है, एक दो एक्सीडेंट तो मेरे सामने समझ लो बेचारे मरने से बचे। इतना बुरा हाल हमारे रोडों का है इस टाइम जो है। और इतना ज़्यादा मतलब इन लोगों ने जो है धर्म की राजनीति और धर्म के मामले में जो है वो फैला कर जो है, यानी कि किसी भी तरीके से वोट मिले, किसी का कैसे भी वो करना पड़े, इससे इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म
और महंगाई, भुखमरी और ये सब चीज़ जो है इतनी ज़्यादा हो गई कि लोगों ने बेचारों ने अपने काम धंधे रोजगार तक लोगों के बंद हो गए जो है।
तो आपको लगता है भाजपा के कार्यकाल में ये सब हुआ,
भाजपा के कार्य भाजपा के कार्यकाल में ही ये सब होता है और ये सब इसी कार्यकाल में हो रहा है। भाजपा के कार्यकाल में, कांग्रेस कांग्रेस के कार्यकाल में कम से कम रोटी तो खाता है आदमी, रोजगार किसी का नहीं छीनता।
कांग्रेस के कार्यकाल में ये सब चीजें एडजस्ट?
कांग्रेस के राज में जो है किसी का रोजगार नहीं छीना, गरीबी आई है, हालात आई है देश के ऊपर, सब आएंगे, लेकिन इनके राज में जो है कुछ बीस परसेंट लोग बनते हैं, अस्सी परसेंट लोग जो है बिल्कुल एकदम जीरो पर आ गए बिल्कुल जो है।
जी,
ये इन इस सरकार की नीति है और ये इस सरकार का जो है चलन है, इस सरकार का जो यही चलन है।
क्या लगता है आपको कि चुनाव में अब मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक मुद्दा होने वाला है, इसके नाम पर वोट बटेंगे?
जी बिल्कुल सही है। ये एक सिर्फ राजनीतिक खेल है। उन्होंने कौन सा यूनिवर्सिटी का कह दिया और कोई घोषणा कर दी है तो कौन सा एकदम बन गई है वो।
जी जी जी। हम्म
सिर्फ चुनावी मुद्दा है और कुछ नहीं है। इस टाइम हर पार्टी जो भी आएगी वो मुद्दे कर रही है, बातें कर रही है, कोई ऐसे वो नहीं है इसमें भी।
हम्म
और कौन सा उन्होंने कह दिया और कौन सी बन गई है वो तो बीजेपी भी यही कहेगी, कांग्रेस भी यही कहेगी इस टाइम तो।
हम्म।
भाई यही है।
तो आपको लगता है कि कांग्रेस पार्टी है, बीजेपी है, सिर्फ इस टाइम जो वादे कर रही वही होगा?
हाँ सीधा इलेक्शन है, बस सर पे जो इलेक्शन है तो उन्होंने कह दिया कि वो यूनिवर्सिटी के लिए हम कर देंगे, घोषणा करेंगे और यूनिवर्सिटी बनवाएंगे।
हम्म
और कौन सा उन्होंने कहा है कि बंद कौन सी गई है वो, बहुत समय लगेगा इन बातों में तो।
जी। तो आपको क्या लगता है फिर कौन सी पार्टी आएगी?
आएगी तो बीजेपी आएगी, तो बीजेपी ही आएगी और कोई नहीं आएगी।
और बीजेपी आएगी?
आ नहीं सिर्फ सत्ता।
बीजेपी क्यों?
हाँ भाजपा तय है, मुख्यमंत्री धामी पे लोगों को बड़ा भरोसा बहुत है, युवा है, इस बार इसलिए मौका उनको जरूर मिलेगा।
अच्छा जी। तो अब और लोगों से भी जानने की कोशिश करते हैं कि क्या वाकई में ये तुष्टिकरण की राजनीति कहीं हद तक काम दिखाएगी या फिर ये सिर्फ चुनावी मुद्दा चुनाव के समय इसका परचम लहराएगा? तो आप, आप आपकी क्या राय है इस पर कि क्या ये मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक चुनावी मुद्दा बन सकता है?
मैम इस बारे में कोई राय नहीं है।
तो इस बारे में आप कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन आपको क्या लगता है कांग्रेस पार्टी चुनाव आने से पहले एक बयान वायरल हुआ जिसमें अकील अहमद ने एक बड़ी बात कही, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर हमारी पार्टी कांग्रेस चुनाव में सत्ता में आती है तो उसके बाद हम लोग एक मुस्लिम यूनिवर्सिटी का गठन करेंगे इस Uttarakhand राज्य में।
मैडम इस बारे में कोई जानकारी नहीं है।
तो आपको क्या लगता है कौन सी पार्टी आएगी फिर?
पार्टी बीजेपी ही आनी चाहिए।
बीजेपी? बीजेपी क्यों?
मैडम सारे काम बढ़िया कर रही है बीजेपी, कोई दिक्कत वाले कोई काम नहीं है मैडम।
अच्छा
सारी स्कीमें जो हर चीज़ में आगे है बीजेपी है, काम भी कर रही है, सारी योजनाएं भी है बीजेपी ने दे रखी है। बताइए।
अच्छा, तो आपको लगता है कि बीजेपी बीजेपी आएगी।
बीजेपी ही आएगी
और एक मुद्दा जो आप सोचते हैं कि इस बार अगर बीजेपी सरकार आए तो फिर क्या करे वो?
मैडम। आएगी तो जैसे चल रहा है ऐसे ही चलता रहेगा, क्या करना है बताइए आप।
तो आपको लगता है कि कुछ विकास हो या फिर?
मैडम विकास तो हो ही रहा है, देखो कितनी उन्होंने योजनाएं दे रखी है मोदी जी ने। मुद्रा लोन उन्होंने दे रखा, श्रम योजना उन्होंने दे रखी है, पाँच लाख रुपए का बीमा।
कांग्रेस ने भी तो अपना मैनिफेस्टो तैयार किया, उसमें भी काफी वादे किए।
मैडम तैयार करा मैंने, वो तो इतने सालों से राज कर ही रही थी, कुछ करा तो था नहीं। बीजेपी आ रखी, उन्होंने सारे काम करे हैं बताओ। मोदी जी आ रखे हैं, योगी जी आ रखे, सारे काम कर ही रहे हैं वो।
अच्छा अच्छा, तो इन्हें लगता है कि कहीं ना कहीं मोदी जी आ रखे हैं, उन्होंने भी काफ़ी काम किया है। तो उसके बाद राजनीति का जो खेल है वो सिर्फ तुष्टीकरण की राजनीति तक ही सीमित नहीं है, इसके अलावा भी विकास कार्यों को लेकर अब जनता अपना मन बना चुकी है और किस राजनेता को इस बार गद्दी पर बिठाना है वो राजनेताओं की जो सोच है या फिर आप कहेंगे कि जो भी इनका चुनावी मुद्दा है उसके बेसिस पर अब चुनाव नहीं लड़े जाएंगे, विकास कार्य देखकर लड़े जाएंगे। और कई लोगों का मानना है कि धर्म के आधार पर भी इस बार चुनाव लड़े जाने वाले हैं। फिलहाल और लोगों से हम बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं और ये जानने का भी प्रयास कर रहे हैं कि वाकई में क्या ये मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक चुनावी मुद्दा बन सकता है, क्या मुस्लिम यूनिवर्सिटी अगर राज्य में बनती है तो उसके बाद क्या इसके नफा और नुकसान होने वाले हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सचिन के साथ मैं निशी भाटिया।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ। शुक्रिया।